हास्य कथा दो दोस्तों की मजेदार कहानी भाग एक। गांव के छोटे से घर में दो दोस्त रमेश और सुरेश रहते थे। दोनों की दोस्ती इतनी गहरी थी कि लोग उन्हें जुड़वां समझने लगे थे, हालांकि दोनों का स्वभाव एक दूसरे से बिल्कुल अलग था। रमेश बहुत सीधा सादा और शरीफ था, जबकि सुरेश थोड़ा शरारती और चालाक था। एक दिन दोनों ने सोचा कि गांव के पास वाले जंगल में घूमने चलते हैं। रमेश ने कहा, यार सुरेश, सुना है उस जंगल में एक संत बाबा रहते हैं जो भविष्य बता सकते हैं। क्यों न हम भी उनसे अपना भविष्य पूछ लें। सुरेश ने मजाक में कहा, हाँ, और अगर बाबा ने कहा कि तू राजा बनेगा तो क्या तू मुझे अपना मंत्री बनाएगा? रमेश ने हंसते हुए जवाब दिया, तू मंत्री बनेगा। पहले चल तो सही, देखता हूँ बाबा क्या कहते हैं। दोनों हंसी मजाक करते हुए जंगल की ओर चल पड़े। वहां पहुंचने पर उन्होंने देखा कि बाबा एक पेड़ के नीचे ध्यान में बैठे हैं। दोनों ने बाबा के पास जाकर प्रणाम किया। बाबा ने अपनी आंखें खोली और बोले, आओ बेटा, क्या बात है? सुरेश ने तुरंत कहा, बाबा, हमारा भविष्य बताइए, मैं राजा बनूंगा या नहीं? बाबा ने रमेश की ओर देखकर कहा, तुम्हारे दोस्त के भाग्य में कुछ बड़ा लिखा है, लेकिन तुम्हें पहले एक परीक्षा देनी होगी। सुरेश ने सोचा, अरे, ये तो बड़ी मजेदार बात है, देखते हैं क्या होता है। बाबा ने दोनों को पास के तालाब से पानी लाने को कहा। रमेश पानी लेने चला गया, लेकिन सुरेश वहीं बैठा रहा। बाबा ने पूछा, तुम क्यों नहीं गए? सुरेश ने हंसते हुए कहा, बाबा, मैं चतुर हूँ। मैं यहाँ बैठकर ही देखता हूँ कि रमेश पानी लाकर क्या करता है। बाबा मुस्कुराए और बोले, बेटा, राजा वही बनता है जो मेहनत से घबराता नहीं और दूसरों की मदद करता है। तुम सिर्फ बातें बनाते हो, जबकि तुम्हारा दोस्त मेहनत कर रहा है। ये सुनकर सुरेश थोड़ा शर्मिंदा हुआ। तभी रमेश वापस आया और बाबा ने कहा, तुम दोनों में सच्चा राजा कौन है, ये समय बताएगा। लेकिन एक बात याद रखना, दोस्ती में बराबरी होनी चाहिए। दोनों ने बाबा को प्रणाम किया और वापस घर की ओर चल पड़े। सुरेश अब थोड़ा सोच में था कि कहीं बाबा की बात सच तो नहीं होने वाली। आगे क्या हुआ, जानने के लिए पढ़ते रहिए। कहानी का अगला भाग और भी मजेदार होगा।